आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में अपने प्रत्याशियों के नाम का एरान सबसे पहले किया लेकिन चुनाव प्रचार शुरू होते ही अर्विंद केजरिवाल गिरफतार होकर जेल पहुँच गए और पार्टी का दिल्ली से लेकर पंजाब तक चुनाव प्रचार एक तरह से ठप पड़ गया वजह ये कि पार्टी के जो बचे कुछे नेता हैं वो सिर्फ अर्विंद केजरिवाल की गिरफतारी पर फोकस कर रही हैं और चुनाव प्रचार से काफ ही दूर हैं केजरिवाल की गिरफतारी ने पार्टी के कारेकर्ताang नेताओं में भ्रम की दिया कि वो आमादनी पार्टी की संपत्ती जब्त करेगी मतलब शराब घोटाला मामले की आच में पार्टी भी तपेगी आमादनी पार्टी के पार्षट पहले से ही हताश निराश बैठे हैं क्योंकि नगर निगम की पार्टी ने किसी कमिटी का गठन नहीं होने दिया के लोग सभाव उम्मीदवार बिना किसी रणनीती के चुनावी मैदान में खुद ही हाथ पाव मार रही हैं। हाला कि आम आदमी पार्टी का कहना है कि सीम की गिरिफतारी की समय कुछ औव्यवस्था हुई है। मगर उसके बाद से पार्टी का ध्यान अपने प्रत्याशियों के लिए चुनाव प्रचार की रणनीती पर है। पार्टी अब तक दिल्ली से एक भी सीट जीत नहीं सकी। पिछले लोकसबा चुनाव में पांच सीटों पर तीसरे नंबर पर रही थी जबकि केवल दो सीटें दक्षन दिल्ली और उत्तरी पशिम दिल्ली पर दूसरे नंबर पर रही थी। इससे देखते हुए दोहजार च के लोकसबा चुनाव के लिए पार्टी और गंभीरता से चुनाव को ले रही है और इसी वज़े से आमाद्मी पार्टी ने दिल्ली में कॉंग्रेस के साथ गट बंधन कर लिया और अपने हिस्से की चार सीटों पर प्रत्याशी भी उतरवा दिये। इसमें दक्षन दिल् मामले में जमानत मिल जाने से रहात तो मिली मगर इस मामले में खास करके दो बड़े नेताओं अरविंद केजरिवाल और मनेशे सोधिया के जेल में होने से पूरी रणनीती प्रभावित हुई है। प्रत्याशी अपने दम पर मैदान में ताकत लगा रहे हैं। उन्होंने का कि सीम भले जेल में हैं मगर हम लोगों के प्रयास में कोई कमी नहीं है। उन्होंने का कि दिल्ली में मतदान के लिए अभी बहुत लंबा समय है और उसे हिसाब से कारिये किया जा रहा है। विएर पूने को ये लिए लेपूर झालान मेर लोगा रहा है। झाल झाल